नमस्कार दोस्तों, तो आप अभी देख रहे हैं हमारे पास गैलेक्सी इमेज की जो फाइल आई है वो हमने यहाँ पे ओपन की है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास सरीन एडवाइज़र 5.3 अवेलेबल है और उसमें यहाँ पे आप डायमंड भी देख सकते हैं, जिसमें जितनी भी इम्प्योरिटीज़ रफ डायमंड के भीतर है वो सारी कैचअप हो गई है। अभी ये सरीन एडवाइज़र है, उसमें हम गैलेक्सी जो प्लानिंग करना है वो कैसे कर सकते हैं, तो उसके बारे में हम थोड़ा सा नॉलेज लेंगे। अभी तो फ़िलहाल हमें जो डायमंड है उसको देखना है, देखना यानी कि डायमंड के भीतर जितनी भी इम्प्योरिटीज़ है वो परफेक्ट मशीनरी है उसने कैचअप की है या नहीं की है वो हमें देखना है। क्योंकि इस डायमंड के भीतर आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ब्लैक स्पॉट जितने भी दिखाई दे रहे हैं, जो हम इसको ब्लैमिश भी कहते हैं, डायमंड के भीतर जितनी भी इम्प्योरिटीज़ है उसको हमें कैचअप करना है। लेकिन इसका कैचअप है वो हाफ डिटेक्शन तो नहीं है ना, या फिर ओवर डिटेक्शन भी नहीं है ना, वो भी हमें पहचानना है। यहाँ पे डायमंड तो आप देख सकते हैं, डायमंड पूरे के पूरा डायमंड यहाँ पे ओपन हुआ है, क्लिस्टर क्लियर हमें दिखाई भी दे रहा है। यहाँ पे मार्किंग भी की है लाइक एक्स वी टी और एक्स वी टी हेक्सो। यहाँ पे आप सिक्स मार्किंग देख रहे हैं। अभी देखिए इसमें मैं मेकेबल बिठाता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे मेकेबल बिठ गया, लेकिन इसके भीतर इम्प्योरिटीज़ आ गई। अभी यहाँ आप डायमंड का वेट भी आप देख सकते हैं, दूसरा डायमंड बिठाया तो उसका भी वेट आप देख सकते हैं। इसमें 35.36 परसेंटेज जो दूसरा डायमंड था उसका वेट मिला हमें। तो ऐसे हम डायमंड का प्लानिंग कर सकते हैं। अगर आपको टोटली इम्प्योरिटीज़ बेस्ड डायमंड बनाना है तो वो तो नहीं बन सकेगा, क्योंकि क्यूलेट में आएगा तो डायमंड आपका कट भी हो सकता है जब पॉलिश हो तो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जितना भी प्लान आपको चाहिए वो आप प्लान यहाँ से ले सकते हैं। जो एक डायमंड उद्योग में हम कह सकते हैं रिवॉल्यूशन जो क्रिएट करता है वो एक गैलेक्सी मशीन है, सरीन मशीन है और सरीन एडवाइज़र है जिसने ये डेवलप किया है। अभी यहाँ पे हमें जो इम्प्योरिटीज़ है उसकी जो साइज़ है वो भी देखने हैं कि साइज़ है उसके हिसाब से हमें उसको प्लेट स्प्लिट करना है। स्प्लिट करने के बाद जितना भी डायमंड में चाहिए उतना हम रख सकते हैं। तो ये सारी की सारी फैसिलिटी हमें प्रोवाइड की जाती है सरीन एडवाइज़र में। अभी आप देखिए यहाँ पे ये जो डायमंड है उसके भीतर हमने डायमंड तो बिठा दिया है। अभी ये डायमंड में कितनी कसर हमें रखनी है डायमंड के भीतर, यानी कि इम्प्योरिटीज़ कितनी चाहिए वो हम डिसाइड कर सकते हैं। डायमंड का जो प्लानिंग है वो किस हिसाब से करना है वो भी हम डिसाइड कर सकते हैं। यानी कि गैलेक्सी जो प्लानिंग करना है वो कैसे हो सकता है वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, कैसे हम डायमंड का है उसका जो प्लानिंग है वो कैसे कर सकते हैं।
अभी देखिए मैं बेस्ट पेयर बैठाता हूँ। बेस्ट पेयर बिठाने के बाद क्या होता है, डायमंड के दो ऐसे डायमंड यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगे, दोनों सेम साइज़ के रहेंगे। तो वैसे डायमंड जो हमें चाहिए वो भी हम मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं, बेस्ट ट्विन भी हम प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक बड़ा सा डायमंड और एक छोटा सा डायमंड, इम्प्योरिटीज़ इसके भीतर नहीं रहेगी। पूरा का पूरा डायमंड जो मैन्युफैक्चरिंग होगा वो टोटली क्लैरिटी बेस रहेगा। अभी देखिए कि कोई इम्प्योरिटीज़ हमें चाहिए, जो स्मॉल इम्प्योरिटीज़ है वो डायमंड के भीतर चलेगी, तो वैसा भी आप प्लानिंग बिठा सकते हैं। प्लानिंग बिठाने में सबसे पहले आपको यही सोचना है डायमंड कैसा है, उस हिसाब से हमें प्लानिंग बिठाना है। जो डायमंड है उसके भीतर काफ़ी सारी इम्प्योरिटीज़ रहेगी, वो भी इम्प्योरिटीज़ है वो स्प्रेड आउट रहेगी, तो हमें उस हिसाब से उसका प्लानिंग करना है। अगर उसकी जो इम्प्योरिटीज़ है वो हमें ऐसा लगता है कि सिंगल दो तीन इम्प्योरिटीज़ है, तो उसे हमें रिमूव करके, यानी कि रिमूव यानी कि हम उसे यूज़ कर सकते हैं। डायमंड के भीतर अगर हम चलो कि नहीं चाहिए तो हम उसे इग्नोर कर सकते हैं। तो वैसे हम प्लानिंग कर सकते हैं और डायमंड बढ़िया हमारे हिसाब से निकाल सकते हैं।